हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से TTML की। TTML जिसका मंथली चार्ट हमने लगा रखा है और स्टॉक जो है एक ऐसे लेवल के ऊपर खड़ा है, अगर इसको ब्रेक करता है तो काफ़ी ज़्यादा नीचे जा सकता है और बाउंस बैक भी कर सकता है, क्योंकि जो लेवल है वो इसी टाइप का है। स्टॉक ने पहले भी वहाँ से बाउंस बैक भी किया है और वहाँ से ब्रेक किया तो नीचे भी जा सकता है। तो एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है, दो तीन रुपये के आसपास स्टॉक जो है चला करता था। तो वहाँ से देखिए स्टॉक ने जो लेवल लगाए हैं टू नाइन्टी रुपीज़ के आसपास के हाई लगाए यहाँ पर, और टू नाइन्टी रुपीज़ से देखेंगे तो अब स्टॉक जो है काफ़ी नीचे भी आता हुआ नजर आया और वन ट्वेंटी वन के आसपास स्टॉक इस टाइम ट्रेड कर रहा है। तो टू नाइन्टी से वन ट्वेंटी वन देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा नीचे ऑलरेडी स्टॉक आ चुका है। 59.7 के आसपास की आरएसआई है। तो यहाँ पर देखिए 60 को जब इसने क्रॉस किया था तब इसके अंदर अच्छा उछाल आया था, बट यहाँ पर स्टॉक की आरएसआई इस टाइम 60 के आसपास है और ऑलमोस्ट थोड़ी सी नीचे है। तो स्ट्रेंथ है लॉन्ग टर्म के लिए, बट अभी जो स्ट्रेंथ है ऊपर के लेवल से काफ़ी लूज होती हुई नजर आ रही है। वीकली चार्ट पे देखिए इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न आपको नजर आएगा। यहाँ पर स्टॉक जो है 46 के आरएसआई है वीकली चार्ट के ऊपर, यानी 60 से काफ़ी कम है। यहाँ पर देखिए 60 को जब जब इसने क्रॉस किया है तब तक इसके अंदर मोमेंटम आता हुआ नजर आया है, बट अब स्टॉक जो है यहाँ से अपनी स्ट्रेंथ जो है वीकली चार्ट के ऊपर लूज होता हुआ करता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर देखिए एक नीचे की लाइन है जिसके ऊपर स्टॉक ने पहले भी सपोर्ट लिया था। यहाँ पर भी देखिए सपोर्ट लिया, यहाँ से ऊपर जब गया उसके बाद नीचे आया, अगेन ऊपर गया और यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ फिर से नजर आ रहा है। तो देखिए दो तीन बार जो स्टॉक है इसी लाइन के ऊपर इसने सपोर्ट लिया है, तो ये काफ़ी मेजर लाइन है और इसके ऊपर बिल्कुल नज़र रख के चलनी चाहिए। तो यहाँ पर स्टॉक देखिए एक ऊपर के लेवल से एक रजिस्टेंस ही फेस कर रहा है, जो कि वीकली चार्ट पे देखिए यहाँ पर रजिस्टेंस फेस किया, अगेन दो कैंडल्स यहाँ बनती हैं और यहाँ पर स्टॉक जो है नीचे बेस बना रहा है। तो आप देखेंगे एक स्टॉक का इस टाइप से हाई है, उसके बाद फिर से इस लेवल को टच करता है, फिर ऊपर जाता है, रजिस्टेंस फेस किया, फिर स्टॉक जो है इसी लेवल के आसपास आ रहा है। अगर यहाँ से स्टॉक ऊपर जाता भी है तो यहाँ पर इमीडिएट इसका रजिस्टेंस लेवल बनकर आता है। लगभग आप देखेंगे तो इस लेवल तक स्टॉक जाता हुआ नजर आ सकता है, जो कि है 152, 154 के आसपास। वहाँ से फिर से स्टॉक को एक रजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा। तो 148 से लेकर 152 के आसपास के लेवल्स बनते हैं। अगर स्टॉक ऊपर जाता भी है तो इसके अंदर कोई बड़ी चाल तब तक नहीं आएगी जब स्टॉक, जब तक स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ नहीं निकल जाता है। अब बात करते हैं नीचे के लेवल पे। नीचे के लेवल 111 का लेवल इस टाइप का लेवल है, जिसको अगर स्टॉक ने ब्रेक किया तो स्टॉक जो है डबल डिजिट में जाता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ, यहाँ पर आपको नजर रखनी है एक सौ ग्यारह रुपये के लेवल पे। अगर उसके नीचे का ब्रेक आउट ब्रेकडाउन दे देता है तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है। ऊपर के लेवल जैसे मैंने आपको बताया, सिर्फ इस लेवल को ब्रेक करने के बाद ही आपको इसके अंदर कुछ भी बाय करना है, अदरवाइज आप इसके अंदर फंसते हुए नजर आ सकते हो। क्योंकि जब चार्ट पैटर्न इस टाइप के होते हैं तो उसके अंदर मोस्ट प्रोबेबली नीचे के ब्रेकडाउन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। क्योंकि स्टॉक देखिए पहले यहाँ पर एक हाई लगाता है, उसके बाद दूसरा हाई यहाँ पर लगता है, तो तीसरा हाई यहाँ पर लगता है, तो काफ़ी ज़्यादा स्टॉक नीचे जाता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ से अगर स्टॉक आप लेते भी हैं तो नीचे का एक स्टॉप लॉस लगा के रखिए एक सौ ग्यारह रुपये के आसपास का, और यहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हैं, वो भी स्टॉप लॉस लगा के एक सौ ग्यारह।
रुपये का स्टॉक अगर ऊपर जाता भी है तो इस लाइन को टच करता हुआ नजर आएगा, जो कि बनते हैं लगभग 148 से 152 रुपीज़ के आसपास के। अगर वहाँ से स्टॉक ब्रेकआउट देता है फिर इसके अंदर एक अच्छी उछाल आ सकती है, जो इसे अगेन 190 से लेकर 200 रुपीज़ तक ले जा सकती है। बट अगर 111 रुपये को ब्रेक किया तो स्टॉक जो है डबल डिजिट में आता हुआ नजर आएगा। इसी को हम देखते हैं डेली चार्ट फ्रेम पे। तो डेली चार्ट फ्रेम पे देखिए 41 के आसपास की आरएसआई है, यानी 50 से कम हो चुकी है। हमें 50 की आरएसआई चाहिए होती है, वहाँ से स्टॉक की स्ट्रेंथ कम हो रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, स्टॉक ने यहाँ से एक हाई लगाया और उसके बाद नीचे आता हुआ नजर आया, फिर एक बाउंस बैक आता है, बट इस लेवल तक नहीं पहुंचता है। स्टॉक फिर से नीचे आ रहा है और आप देखिए यहाँ पर जो स्टॉक की ऊपर की चाल है वो आप देखेंगे इस टाइप की चाल बन रही है, छोटी चाल है। और आप देखिए पहले के लेवल्स तक यहाँ तक भी नहीं पहुँचा है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये जो हाई लग रहे हैं, छोटे हाई, वो इसको नीचे की तरफ धकेल रहे हैं कि स्टॉक जो है और नीचे जाता हुआ नजर आएगा। आप इसे क्लियरली देख सकते हैं, स्टॉक जो बाउंस बैक भी करता है तो छोटा बाउंस बैक इसके अंदर आता हुआ नजर आ रहा है और वहाँ से स्टॉक जो है फिर से प्रेशर फील कर रहा है। आप देखें कितने भी बाउंस बैक इसने किए हैं वो छोटे हैं और स्टॉक जो है इस टाइप से एक <clears throat> नई जो है ट्रेंड लाइन यानी डाउन ट्रेंड को शो कर रहा है। और 111 पे ध्यान रखिए, अगर उसको ब्रेक करता है तो स्टॉक काफ़ी नुकसान कर सकता है। थैंक यू, धन्यवाद।